Hello and welcome guys, स्वागत है हमारे फिर एक न्यू वीडियो में। तो आज इस वीडियो में हम लोग जानेंगे jio fiber के न्यू backup plan के बारे में और इसकी लाइव स्ट्रीमिंग करेंगे और देखेंगे क्या इसका रिस्पांस मिलता है टीवी स्क्रीन पे और देखते हैं आज इसकी लाइव डेमो। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
ये हमारा टीवी का मेन स्क्रीन है। हम लोग चलेंगे माई jio ऐप पे। माई jio ऐप पे सबसे पहले हम आपको प्लान दिखा देते हैं। हम देख रहे हैं कि माई jio हमारा ओपन हो रहा है। माई jio ओपन करने के बाद हम लोग प्लान देखते हैं। होम पे जाने के बाद हम लोग चलेंगे jio fiber के सेक्शन पे। वहाँ हम लोग डिटेल देखते हैं हमारा अपना jio fiber प्लान क्या है। जैसा कि देख रहे हैं 198 प्लस 200 14 OTT है। 5 मंथ्स का ये प्लान है जो 2848 रुपया लगा है और इसमें हमें 14 OTT app का सब्सक्रिप्शन जो कि मिल जाता है। तो चलिए आज इसी की टेस्टिंग करते हैं कि इसकी क्या रिस्पॉन्स है। तो चलिए आज मैं इस वीडियो में पूरा एक एक करके सारा चीज़ एक्सप्लेन कर देता हूँ कि 10 Mbps plan बेहतर है या नहीं है। तो चलिए सबसे पहले हम अपने टीवी की रेजुलेशन को हाई कर देते हैं। चलते हैं सेटिंग पे। सेटिंग पे जाने के बाद डिस्प्ले एंड ऑडियो सेटिंग पे जाने के बाद HDMI resolution को हम हाई कर देते हैं। HDMI resolution को हाई करने के बाद हम कोई चैनल को प्ले करके देखते हैं। तो चलते हैं हम चैनल की ओर। तो jiotvplas पे चलेंगे। jiotvplas पे जाने के बाद लाइव TV पे जाएंगे। लाइव TV पे जाने के बाद हम कोई भी एक HD channel को प्ले करके देख लेते हैं। तो जैसा कि देख रहे हैं यह हमारा एंटरटेनमेंट का चैनल है जो कि कलर्स HD, उसे हम प्ले करके देखते हैं इसकी पिक्चर क्वालिटी को। तो जैसा कि देख रहे हैं कि 10 Mbps का प्लान है और ये तुरंत ही चैनल ओपन हो गई और क्वालिटी भी काफ़ी बेहतर लग रही है। तो चलिए अब हम कुछ और प्ले करके देखते हैं। तो देख रहे हैं ये हमारा यूट्यूब है। अब यूट्यूब में हम 4K video play करके देखते हैं कि ये चला पाती है या नहीं। तो चलते हैं यूट्यूब में सर्च करते हैं 4K video और इसे हम प्ले करके देखते हैं। तो देख रहे हैं यह काफ़ी फ़ाइन चल रही है 10 Mbps के प्लान पे, जो कि मैंने आपको स्क्रीन पर दिखाया था विदाउट बफरिंग। अब हम इसकी क्वालिटी को हाई करते हैं। तो क्वालिटी अभी 1080 पे करके देखते हैं। 1080 पे ये वक्त कैसा चलता है। तो जैसा कि देख रहे हैं यह अभी 1080 पे चल रही है, जो कि इसमें भी वीडियो लैग नहीं कर रहा है, फाइन चल रही है। तब इसकी क्वालिटी को थोड़ा और बढ़ाते हैं और देखते हैं कि यह चल पाती है या नहीं।
तो जैसा कि देख रहे हैं यहाँ हम क्वालिटी को और ऊपर करते हैं। ऊपर करने के बाद यह हल्का बफरिंग कर रही है, यह थोड़ा सा लोडिंग लेती है स्टार्ट होने समय, उसके बाद यह फाइन हो जाती है। लेकिन वीडियो हल्का हल्का लैग करता है। 1080 के लिए यह प्लान सफिशिएंट है। 2-3 यूज़र्स के लिए यह प्लान काफ़ी अच्छा है। और प्लस नॉन स्मार्ट टीवी भी आपकी स्मार्ट हो जाती है।
और अगर हमारे आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें और यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं।